हेलो गाइस, मैं t.k sinha, NTPC, SSC, BPSC TEACHERS और बिहार के जितने भी एग्ज़ाम्स हैं उन सबों के लिए इम्पोर्टेंट क्वेश्चन के कलेक्शन को लेकर के यहाँ आया हूँ। आगे हम लोग आ, कुछ क्वेश्चन जो बेसिक है, स्टार्ट फ्रॉम बेसिक, उसमें आज सिंप्लीफिकेशन के कुछ टाइप्स को देखेंगे। तो देखते हैं आगे। अगर क्वेश्चन ऐसे है one by one into two plus one by two into three plus one by three into four plus one by four into five plus one by five into six plus one by six into seven, और क्वेश्चन पूछे इसका आंसर क्या होगा। इस क्वेश्चन को दूसरे ढंग से ऐसे भी लिखा हो सकता है, one by two plus one by six plus one by twelve plus one by twenty plus one by thirty plus one by forty two. तो आप गौर करना, या तो ऐसे या ऐसे, दोनों में से एक फॉर्मेट में रह सकता है। तो ये NTPC में भी आने के चांसेस हैं और ये, अ, SSC GD वगैरह में भी आने के चांसेस हैं, MTS में आएगा, बिहार सरकार के एग्जाम्स में आएगा। इसमें हम लोग देखें कैसे बढ़ेंगे। ये ऐसे अगर रहेगा तो गौर करना, ये फैक्टोराइज करने पर दो लगातार ऊपर में अगर एक है तो पहले तो ये देखेंगे वन इंटू टू, टू आ रहा है, दो गुना तीन यहाँ छः आ रहा है और ऊपर में अंतर एक है, तीन चौका बारह, चार पच्चीस बीस, पाँच छः तीस, यानी इसको अगर ब्रेक करने को कहता तो आप इसको भी ऐसे ही ब्रेक करते, one into two, two into three, three into four, four into five, five into six, six into seven, आप ऐसे ही ब्रेक करते। और वैसे केसेस में जब ऐसे आप ब्रेक करेंगे तो क्या क्वेश्चन को इतना बड़ा का एलसीएम लेके सॉल्व करेंगे तो बहुत टाइम लगेगा। हम लोग ऐसे क्वेश्चन में डायरेक्ट ये देखेंगे क्यों कैसे नहीं, हम लोग डायरेक्ट टू से टू कैंसिल, थ्री से थ्री कैंसिल, फोर से फोर कैंसिल, फाइव से फाइव कैंसिल, सिक्स से सिक्स कैंसिल, एकदम शॉर्ट में। यानी आपको याद रखना है वन बाई वन माइन, और लास्ट वाला जो होगा वो माइनस साइन के साथ होगा, प्लस वाला पहला होगा, माइनस वाला लास्ट होगा। तो लास्ट क्या होगा, one by seven, one by one minus one by seven, तो आंसर हो जाएगा सिक्स बाई सेवन। है ना, बहुत आसान। अगला एक क्वेश्चन और देखते हैं हम इस पे।
One by one into two, one by two into three, one by three into four, one by ऐसे करके one by twenty into twenty one, बीस गुना इक्कीस। तो गौर करना, एक दो, दो तीन, तीन चार, ये डैश डैश जब भी रहेगा ना ऐसे, तब तो ये इसको फॉलो कर रहा है कि ये दो लगातार का या डिफरेंस सेम का या जैसा भी होगा, इस वे में ये आगे बढ़ रहा है। ठीक है, तो जब इस वे में आगे बढ़ रहा है तो हम लोग ऐसे जान गए कि दो से दो कटेगा, तीन से तीन कटेगा, ये दो दो कैंसिल, तीन तीन कैंसिल, चार से चार, यानी बीस तक कट जाएगा। बचेगा क्या, पहला पॉजिटिव साइन के साथ और लास्ट निगेटिव साइन के साथ, यानी one by one minus one by twenty one. Answer क्या होगा, ट्वेंटी बाई ट्वेंटी वन। एक चीज और मैं बतला दूं, अगर वन से स्टार्ट है, वन टू, गौर करना, one two two three three four, one से शुरू है, तो वैसे केस में सीधा इसी को हम लोग आंसर लिख सकते हैं बीस बटा इक्कीस। जैसे अगर एग्जाम में ये आ गया one by one into two, one by two into three से लेकर one by forty nine into fifty, अगर क्वेश्चन इतना बड़ा आ गया तो घबराना नहीं है, देख कर आंसर बताना है, और वो आंसर क्या होगा, सीधा उनचास बटा पचास, सीधा उनचास बटा पचास। क्यों? क्योंकि वन से शुरू है, तो वन से शुरू होगा तो जो लास्ट का फैक्टर होगा वही होगा। ध्यान एक चीज़ और क्या देना है, यहाँ पे अगर एक का अंतर है तो ऊपर एक होना चाहिए, यहाँ दो का अंतर होता है फैक्टर के बीच तो ऊपर दो चाहिए, नहीं है तो लाएंगे और ज़्यादा है तो हटाएंगे। तो पहले तो ये देखें, क्लियर। तो इस पर दो तीन कुछ क्वेश्चंस और हम लोग देख लें। One by one into two, one by two into three, one by three into four से लेकर कहाँ तक, one by ninety nine into hundred तक। आंसर आपको पता है, देखने के साथ बता सकते हो। One by one into two, one by two into three, one by three into four से लेकर ये भी कहाँ तक, तो वन बाई एन इंटू अगर हम लोग लिखें एन प्लस वन तक। अब ये एन के टर्म में आ गया, समझ में आ रहा होगा, अच्छे से समझने की कोशिश करेंगे। कमेंट्स जरूर करना, लाइक जरूर करना, जितने लोग देख रहे हैं चुपचाप कंजूसी मत करना, और कोशिश करना ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड के बीच में शेयर करें, ठीक है। तो अगला question, one by one into two, one by two into three से लेकर ये one by N plus four into one plus five.
अब ध्यान देना, ये गलत कराने के लिए कैसे पलटता है, ध्यान देंगे। यही क्वेश्चन गलत कराएगा तो one by one into two, one by two into three, one by three into four से लेकर ये ऐसे रहेगा कि one by N plus seven into N plus six. गौर करना, गलत क्या कराएगा ये सब मैंने क्या देखा, मैंने कि पहले छोटा वाला है बाद में बड़ा वाला है। देख रहे हो छोटा है एन आ एन प्लस वन ज़्यादा है, एन प्लस फोर आ एन प्लस फाइव, ये सब ऑर्डर में है। यहाँ पलट दिया है N plus seven N plus six. ये थोड़ा सा गलत कराने ऐसे एग्जाम्स में क्वेश्चन आ चुका है। तो हम लोग देखें इन क्वेश्चंस को कैसे सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो पहले वाले को तो समझ रहे हैं कि वन से स्टार्ट है, या तो एक रास्ता ये है कि one by one minus one by hundred, या तो ऐसे निकालो, या जब वन से शुरू है तो सीधा आंसर बता दो ninety nine by hundred. Clear है। यहाँ भी या तो वन बाई वन में से one by N plus one को घटा दो, या डायरेक्ट आंसर लिख दो। क्या लिख सकते हैं, N by N plus one. समझ में आ रहा है, N by N plus one. तो यहाँ भी क्या लिखते, क्योंकि वन से स्टार्ट है तो हम लोग फिर क्या लिखेंगे, एन प्लस फोर ऊपर छोटा वाला और नीचे बड़ा वाला एन प्लस फाइव। सब यहाँ से सभी को आ रहा होगा। ये देखें इसको क्या लिख सकते हैं, ऊपर में छोटा लिखेंगे एन प्लस सिक्स और नीचे बड़ा एन प्लस सेवन। इनफैक्ट ऐसे कटता दो से दो, तीन से तीन, चार से चार, और छोटा वाला कटेगा, बड़ा वाला बच जाता है। और अगर फॉर्मेट में लिखें तो one by one minus one by N plus seven, last बड़ा वाला माइनस होता है। तो ये वन से था तब तो देखकर आंसर बता दिए, अब वन से नहीं रहता तब क्या करते, तो आगे, आगे देखते हैं। यानी अगर क्वेश्चन ऐसे रहता कि one by five into six plus one by six into seven plus one by seven into eight, और इससे लेकर वन बाई अगर नाइन इंटू टेन ऐसे रहता, तो नाइन बाई टेन नहीं करेंगे। अभी जो हम लोग देखे कि पहले ऊपर छोटा वाला नीचे बड़ा वाला, वो काम नहीं करेंगे। तो क्या करेंगे, तो देखो यहाँ पे सिक्स और सिक्स कट जाएगा, सेवन सेवन कटेगा, आठ से आठ ऐसे भी जो कटेगा नौ तक है कट जाएगा। बचेगा क्या, फर्स्ट टर्म एक बटा पाँच, लास्ट टर्म एक बटा दस। पाँच और दस का एलसीएम दस, पाँच से भाग दो दो, दस से एक, यानी एक बटा दस।
समझ में आ रहा होगा सभी को? एक दो क्वेश्चन और देख ले। One by ten into eleven plus one by eleven into twelve plus one by twelve into thirteen से लेकर one by nineteen into twenty. अब उन्नीस बटा बीस नहीं आंसर होगा, क्या होगा? बीच में कुछ नहीं देखना है, पहला टर्म ये भी देख लेना, यहाँ भी अरेंजिंग वे में है कि नहीं, स्टार्ट छोटा से है कि नहीं, तो ये स्टार्ट वन बाई टेन लिखेंगे और ये लास्ट में एक बटा बीस लिखेंगे। दस और बीस का एलसीएम बीस, दस से भाग दो दो, बीस से एक, यानी आंसर एक बटा बीस। सभी को समझ में आ रहा है? समझ में आ रहा है तो बढ़िया बढ़िया सा कमेंट जरूर लिखना, आ, कम से कम अपना नाम के साथ कमेंट लिखो, सर को लगे कि हाँ कौन कमेंट कर रहा है। क्लियर? हम लोग का हिम्मत वही रहता है, हम लोग का फी वही है कि आप कितने ढंग से, हमको भी तो ये लगना चाहिए कि जो मैं पढ़ा रहा हूँ आप लोग उसको पसंद कर रहे हो, उससे फ़ायदा ले रहे हो, तो मोटिवेट आप भी होगे, हम भी होंगे, आगे बढ़ेंगे। आगे देखें, अब अगर ऊपर अंतर दो का होगा, जैसे two by one into three plus two by three into five plus two by five into seven plus two by seven into nine plus two by nine into eleven, इस टाइप का भी क्वेश्चन एग्जाम में आता है। अब ध्यान देंगे, अगर यहाँ नीचे फैक्टर दो का है, अंतर दो का है, तो ऊपर दो रहेगा। इस क्वेश्चन को फिर से देखें, ऐसे भी लिख सकता है, कैसे कि ऊपर दो नीचे तीन, ऊपर दो नीचे पंद्रह, ये दो बटा पैंतीस, यहाँ दो बटा तिरसठ, ये दो बटा निन्यानवे। हम लोगों को देखना होगा कि फैक्टराइज करने पर इसको अगर हम लोग फैक्टराइज करेंगे तो ऊपर दो है, मतलब क्या नीचे अंतर दो का आ रहा है? आ रहा है तो कुछ नहीं करना था। तो देखिए आ रहा है कि एक और तीन, इसको वन इंटू थ्री लिख सकते हो, इसको थ्री इंटू फाइव लिख सकते हो, इसको फाइव इंटू सेवन लिख सकते हो, ये सेवन इंटू नाइन लिख सकते हो, ये नाइन इंटू इलेवन। अच्छा एक चीज़ और, एग्जाम जो है ना आपसे बहुत कैलकुलेशन का उम्मीद नहीं करता है, वो ऐसा ही रहेगा कि किसी न किसी CONCEPT पर वो बेस्ड रहेगा, क्वेश्चन टिका हुआ रहेगा, आप उस ट्रिक को लगाओ, आंसर निकालो, क्योंकि हमको जवाब सेकेंडों में देना है और बहुत कैलकुलेशंस की आवश्यकता नहीं होती है। तो क्वेश्चन को समझना है, अंडरस्टैंडिंग पावर को डेवलप करना है, और छोटा छोटा चीज, पहारा गुना, पहारा कम से कम 25 तक आपको रटना होगा डेली। एक पहारा याद करो, 25 दिन में 25 तक हो। फिर कभी वो भी बताएंगे कि हम कैसे नहीं भूले, तो 25 दिन में 25 तक पहारा होगा। स्क्वायर 50 तक करना है, एक दिन में मात्र 2 स्क्वायर रटो, 2 स्क्वायर, आ क्यूब एक दिन में एक रटो। अगर थोड़ा थोड़ा ये लेकर के चलेंगे तो वो याद रहेगा। साथ ही साथ 5 मल्टीप्लाई और 5 डिवाइड डेली करना है। वो सब मैं कभी किसी क्लास में फिर आपको बताऊंगा कैसे आगे बढ़ेंगे। आज हम लोग यहाँ देखें कि अगर ऐसा है, नीचे देखो अंतर 2 का है तो ऊपर 2 रहना चाहिए, अगर नहीं है तो 2 लाने की कोशिश करनी होगी। और इसको भी ब्रेक करेंगे ना तो ये 1 by one minus one by three ही होगा। ये टू बाई वन कुछ लोग गलत लिख देते हैं कि सर यहाँ two by one minus two by three, ये गलती मत करना, ये गलत है। इसी को सॉल्व करोगे तो 2/3 आ जाएगा। देखो ना, 3 से 1 घटा 2/3। ऐसे ही इसको करेंगे तो one by three minus one by five, इसको करेंगे तो one by five minus one by seven, यहाँ भी one by seven minus one by nine और यहाँ भी plus one by nine minus one by eleven. ये तो आपको समझने के लिए मैंने इतना बड़ा बताया, लेकिन क्या एग्जाम में इतना लिखेंगे? नहीं लिखेंगे। 2 का अंतर है, ऊपर 2 है, केवल देखना है। तो सॉल्व यहाँ देखो, ये और ये कटेगा, ये और ये कटेगा, ये और ये कटेगा, ये और ये कटेगा, बचा कौन? पहला, और बचा कौन? लास्ट। यानी एग्जाम में हम लोग केवल फर्स्ट टर्म वन बाई, ये टू बाई वन नहीं, वन बाई वन और लास्ट टर्म वन बाई इलेवन, यानी आंसर टेन बाई इलेवन देखने के साथ हम लोग सॉल्व करेंगे। अगला कुछ इस पर भी एक दो क्वेश्चन देख ले। वन बाई टू ही बाई ले, two by one into three, two by three into five, two by five into seven से लेकर two by nineteen into twenty one, two by one into three, two by three into five, two by five into seven से लेकर two by thirty nine into forty one.
Two by one into three, two by three into five, two by five into seven से लेकर two by n into n plus two. तो इसमें से कोई भी क्वेश्चन आपको पूछ सकता है। क्लियर है? तो पहला क्वेश्चन को हम लोग देखें, ये वन इंटू थ्री, ये three into five, five into seven, seven into nine, nine into eleven, इसको फॉलो कर रहा है और उन्नीस गुना इक्कीस तक जा रहा है। हम लोग जानते हैं ये सारा कैंसिल होगा, ये बीच वाला जितना है ना three three five five seven seven उन्नीस तक कैंसिल हो जाएगा, तो बचेगा क्या one by one minus one by twenty one, और ये घटाएंगे तो बीस बट्टा इक्कीस। ऐसे ही यहाँ क्या बचता, एक बट्टा एक माइनस एक बट्टा इकतालीस मतलब चालीस बट्टा इकतालीस। यहाँ क्या बचेगा, एक बट्टा एक माइनस एक बट्टा एन प्लस टू। तो नीचे तो एन प्लस टू ठीक है, ऊपर एक कम यानी एन प्लस वन। तो ऐसे अगर डिफरेंस दो का रहेगा, तीन का भी रह सकता है, लेकिन वो क्वेश्चंस आने के चांसेस नहीं है। फिर भी मैं एक दो क्वेश्चन केवल आपको दिखा दे रहा हूँ और उसके बाद आज के क्लास को यहीं रोक रहा हूँ। पहले एक दो क्वेश्चन देख ले। क्या कि थ्री बाई अगर वन इंटू फोर हो, three by four into seven हो, three by seven into ten हो, से लेकर सिक्सटीन इंटू नाइनटीन हो, या three by one into four, देखो तीन तीन का अंतर है, three by four into seven, three by seven into ten से लेकर three by twenty five into twenty eight. तो एक एन में भी ले ले, three into one into four, three into four into seven, three by seven into ten से लेकर three by n into n plus three. ध्यान देंगे, ये सारा क्वेश्चन सब बहुत इजी है। करना क्या है, वन फोर फोर सेवन ऐसे डैश डैश लग गया तो समझ जाओ कि बहुत इजी क्वेश्चन पूछ दिया। हम लोग लिखेंगे one by one minus one by nineteen, three नहीं, थ्री नहीं, फिर से मैं रिपीट कर रहा हूँ, थ्री नहीं, ये तीन तो अंतर को बतलाता है।
तीन फैक्टर के अंतर को बतलाता है। ऊपर अगर है तो ठीक है, नहीं है तो लाना पड़ेगा, फिर आगे कभी किसी दूसरे वीडियो में वो भी मैं बताऊंगा। तो ये आंसर हो गया अठारह बटा उन्नीस। यहाँ भी one by one minus one by twenty eight और ये घटा लिया तो आंसर हो गया सत्ताईस बटा अट्ठाईस। और लास्ट वाले को भी देखें, ये भी क्या होगा, one by one minus one by N plus three, N plus three से एक घटेगा, आंसर आएगा N plus two by N plus three. अगर इसमें कोई भी डाउट्स हो, कोई प्रॉब्लम हो तो कमेंट बॉक्स में वो भी लिखेंगे कि सर इसको दोबारा बताया जाए। साथ ही साथ याद रखना, ये चैनल कमज़ोर बच्चों के लिए है, जिनको मैथ से डर लगता है उनके लिए है। उन सारे बच्चे जो मैथ से डरते हैं, जिनका रिजल्ट maths के कारण नहीं होता, उन सभी के साथ t.k sinha है। कमज़ोर बच्चों का एक ही सहारा t.k sinha, and now t.k sinha is back. Thank you.